चीन ने लोगपिरिय इंस्टेंड मैसेजिंग सर्विस वर्टसैप के वीडियो, वाइच चैट और तस्वीरों पर प्रतिवन लगाने के बाद इसके टेक्स्ट सेवा पर भी पूरी तरह से प्रतिवन लगा दिया है इसे फेस्बुक के मुख कारेकारी अधिकारी मार्क जुकरबर्ग को चीन में दोबारा प्माव पर सान्य के प्रयास को छटका लगा है CNN की रिपोर्ट के अनुसार सेंसर्श्टिप ने ग्रानी और ट्राफिक जोड़तोर के पहचान करने वाले एक वैश्विक अब्जर्वेशन नेटवर्प ऑपन अब्जर्वेट्री ओफ नेटवर्ग इंट्रफेरेंस के अनुसार चीन के इंटरेट सेवा प्रदाताओं न कुछ बाधाएं भी आ रही थी खबरों के मताबिक इंस्टेंट मैसेजिंग सर्विस सेवा वट्सैप पर पतिवन ये बताता है कि चीन ने इन मैसेजों से निपटने के लिए सौफ्ट्वेर पनाली विक्सिट करनी है ये पनाली इंक्रिप्शन पनाली पर निर्वर करती ह जिसका प्रियोग वट्सैप के लाबा अन्य सेवाव में किया जाता है ये कदम ऐसी समय में उठाया गया है जब 18 अब्वर को कम्मिनिस पार्टी कॉंग्रेस की बैठव होने वाली है जिसमें राष्टपती शी जिंपिंग अपने दूसरे पांच पर वट्से कारेकाल के श 2014 से इंस्टाग्राम पर परतिबंद लगा हुआ है वहीं वट्सैप ने इस घटना पर किसी तरह की कोई आधिकारी घोशना नहीं की है कुछ लोग हलाकि वर्चुल प्राइवेट निट्वर के जरिये या इंटरनेट ट्राफिक में हेरफिर कर इन सेवाओं का इस्तेमाल कर करते हैं लेकिन चीनी सरकार ने इस वट्स वेपियन का भी तोड निकाल लिया है टीम इंडिलिंग्स